सबसे पहले सभी जवानों को जय हिंद, प्यार भरा नमस्कार, वंदे मातरम। साथियों, अभी हम लोग practice set number four discuss करेंगे, ठीक है ना। Practice set number one two three नहीं देखें आप, देख लीजिएगा, सभी क्लासेस का प्लेलिस्ट बना दिया गया है। ये जो भी क्लासेस चल रहे हैं ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर आधारित है, इसलिए आप कम से कम इस क्लासेस को जरूर देखिए, स्किप करने का प्रयास मत करिए। और भाई ये क्लासेस तब तक चलेगी जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता, इस बात को याद रखिएगा। और ये क्लासेस रुकेगी नहीं, बस आप लोग प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। और हाँ, शेयर कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब कौन करेगा भाई, सब्सक्राइब करने में पैसे लगते हैं क्या, तो कर दो ना, सब्सक्राइब फ्री है तो कर दो। और बात करते हैं कि नीति, नीति आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी। नीति आयोग की स्थापना 2015 में की गई थी। और कब की गई थी भाई, ये 1 जनवरी को की गई थी, 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी। और हाँ, एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, नीति आयोग मतलब 2015 में इसकी स्थापना की गई थी। ये आयोग पहले भी था, ये आपको पता है क्या, योजना आयोग के नाम से ये आयोग जाना जाता था। योजना, योजना आयोग के नाम से ये आयोग जाना जाता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और ये योजना आयोग 1950 में गठन हुआ था, ठीक है ना। नेक्स्ट, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? सत्यमेव जयते जो है कहाँ से लिया गया? तो ये मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ठीक है। और नेक्स्ट, झुकी हुई मीनार जो है किस देश में है? तो झुकी हुई मीनार जो है ना, पीसा की झुकी हुई मीनार है, ये पीसा शहर में। और ये पीसा कहाँ है भाई? इटली में है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा right answer. Okay, next, Megasthenes किसके शासनकाल में आया था भारत? ये चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में भारत आए थे। नेक्स्ट, रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 ईस्वी में हुआ। ओके, किस ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा बहन कहते हैं? ये क्वेश्चन कल ही मैंने आपको करवाया था। शुक्र को कहते हैं भाई, शुक्र को। और मंगल ग्रह को क्या कहते हैं? मंगल ग्रह को कहते हैं लाल ग्रह, लाल, लाल ग्रह कहते हैं मंगल ग्रह को, ठीक है। और शनि ग्रह के चारों ओर छल्ले होते हैं, वलय होते हैं। और पृथ्वी को क्या कहते हैं भाई? पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं। ये चीज़ें आपको तो पता होगी, ठीक है ना। ये मैं आपके ध्यान में रहने के लिए फिर से बता दे रहा हूँ। चलिए नेक्स्ट है, जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? जनसंख्या का अध्ययन जो है ना डेमोग्राफी कहलाता है। क्या? डेमोग्राफी, ये हो जाएगा राइट आंसर, डेमोग्राफी, ठीक है।
निम्न में से सबसे हल्का धातु कौन सा है? सबसे हल्का धातु कौन सा है बताइए? सबसे हल्का धातु जो है ना लिथियम है। और सबसे भारी धातु कौन सा है? सबसे भारी धातु कौन सा है? ऑस्मियम है। ये है सबसे भारी धातु, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है? तो दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप जो है ये इंडोनेशिया है, ठीक है ना, इंडोनेशिया। ललित कला अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये स्थापना उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुई थी। और गोवा मतलब स्वतंत्र हुआ था, ध्यान दीजिएगा, गोवा पुर्तगालियों से कब आज़ाद हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। और अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत भी हुआ था उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। कौन सा पुरस्कार? अर्जुन पुरस्कार, ठीक है ना, ये ध्यान दीजिएगा। और आगे बढ़ते हैं, भारतीय संविधान के जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत व्याकरण के जनक किसे माना जाता है? तो संस्कृत व्याकरण के जनक जो है ये पाणिनि को माना जाता है। ओके, चंडीगढ़ शहर का डिजाइन किसने तैयार किया? तो चंडीगढ़ शहर का डिजाइन जो है देखिए ली कार्बुजियर ने डिजाइन किया। एक चीज़ और, कुतुब मीनार का डिजाइन कुली कुतुब शाह ने करवाया। और जो लाल किला है ना दिल्ली का, तो ये सर एडविन लुटियंस ने ये लाल किला डिजाइन किया था। और ये दिल्ली का वास्तुकार भी सर एडविन लुटियंस को कहा जाता है। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दिया? तो राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि अकबर द्वितीय ने दिया, अकबर द्वितीय, ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तराइन की प्रथम लड़ाई में पृथ्वीराज चौहान और किसके बीच हुआ था? तो पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में ये लड़ाई हुआ था। और मोहम्मद गौरी पहली लड़ाई में हार गया था और दूसरी लड़ाई में फिर से जीत गया था। इनमें से नीदरलैंड की राजधानी है, तो नीदरलैंड की राजधानी जो है एम्स्टर्डम है। और रोम किसकी राजधानी है? इटली की राजधानी है रोम। ओके, और कुआलालंपुर किसकी राजधानी है? तो ये मलेशिया की राजधानी है, मलेशिया की राजधानी है दोस्त कुआलालंपुर। और नेक्स्ट, रामकृष्ण मिशन की, यहाँ पर रामकृष्ण होगा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह में स्वामी विवेकानंद ने करवाया। कौन? विवेकानंद ने करवाया। ओके, ध्यान रखिएगा, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है।
टाइगर वुड्स किस खेल से संबंधित है? तो टाइगर वुड्स जो है गोल्फ से संबंधित है। नेक्स्ट, उत्तर कोरिया एवं दक्षिण कोरिया को जोड़ने वाली समांतर लाइन कौन सी है? मतलब उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच का जो सीमा रेखा क्या कहलाता है? अड़तीसवीं पैरेलल लाइन कहलाता है। और मैक मोहन लाइन किसको कहा जाता है भाई? ये इंडिया और इंडिया और चाइना के बीच में होता है, ठीक है। रेड क्लिफ लाइन किसके बीच में होता है? इंडिया और पाकिस्तान के बीच में होता है। ओके, नेक्स्ट, संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे? तो संविधान सभा में तीन सौ नवासी सदस्य थे, थ्री एट नाइन सदस्य थे। ओके, और हाँ, यहाँ पर लोकसभा में अधिकतम संख्या कितना होता है सीटों की? तो लोकसभा में सीट सदस्यों की अधिकतम संख्या होता है पाँच सौ बावन और राज्यसभा में राज्यसभा में राज्यसभा में कितना होता है? ढाई सौ होता है। रूस की संसद का नाम क्या है? तो रूस की संसद का नाम है ड्यूमा। सोरा क्या किसका नाम है? तो सोरा जो है ना अफगानिस्तान का संसद का नाम है। अफगानिस्तान के संसद का नाम सोरा है। जातीय संसद किसका नाम है भाई? नेपाल का जातीय संसद बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी और पूरे विश्व में प्रथम महिला प्रधानमंत्री एस भंडारनायके जो कि श्रीलंका की थी, श्रीलंका की थी, ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का। भारत की प्रथम विमान वाहक पोत कौन था? भारत की प्रथम विमान वाहक पोत जो है ना आईएनएस विक्रांत है। नेक्स्ट, भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे भाई? ये थे वल्लभ भाई पटेल थे। भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के प्रधानमंत्री का नियुक्ति जो है राष्ट्रपति करते हैं। और हाँ साथियों, जो भी लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।